Farid ji अपने साथियों के साथ सतलुज के इलाके पंजाब के दक्षिण भाग में से गुजर रहे थे कि रास्ते में एक किले, जो आज फरीदकोट के नाम से जाना जाता है, बनाया जा रहा था। वहाँ का राजा हर एक आदमी को निकलते हुए पकड़कर टोकरी उठाने को कहता, जिससे मिट्टी के किले की दीवारों पर लगाई जा रही थी। baba farid ji भी वहाँ से गुजर रहे थे तो उनके साथियों और उनके वहाँ टोकरी दी गई और उठा के किले तक ले जाने को कहा गया। baba farid ji भी बाकी लोगों की तरह मिट्टी की टोकरी लेकर जाने लगे। जो भी टोकरी को उठाकर धीरे चलता तो वहाँ का हाकम उनको बेंत के डंडे से मारता और जल्दी चलने को कहता। बेदोशी लोग रो रो कर अल्लाह के आगे फरियाद करते। सब लोगों के साथ एक नेक आदमी भी मिट्टी की टोकरी लेकर जा रहा था। जब वो नेक आदमी टोकरी वाली मिट्टी रखकर वापस आ रहा था तो उसने देखा कि baba farid ji जो टोकरी उठाकर ले जा रहे थे, वो टोकरी उनके सर से थोड़ी ऊपर उड़ती हुई आ रही थी। इतने में वहाँ शोर होने लगा और आवाज़ आई, क्या बन रहा है किले की दीवारों पर? सारी मिट्टी एक तरफ फैल गई है। किला तैयार करवाने वाला राजा वहाँ आ गया। उस नेक आदमी ने जिसने अपनी आंखों से यह घटना देखी थी, वो राजे के पास गया और बोला, महाराज जी, यह आपका किला कभी पूरा नहीं बन सकेगा। राजे ने बोला, तू कौन है यह बोलने वाला कि किला नहीं बन पाएगा? महाराज जी, मैं भी एक खुदा का बंदा हूँ। यह मैं मानता हूँ कि आप यहाँ के राजा हो, जो चाहे वो करवा सकते हो, पर जिस तरह आप इस महल का काम करवा रहे हो यह पूरा नहीं हो पाएगा। उस आदमी की यह बातें सुनकर राजे को बहुत गुस्सा आया और कहने लगा, क्यों, क्या बात है, महल पूरा क्यों नहीं हो पाएगा? महाराज, आपके किले को बनवाने वाले लोग आदमी की परख नहीं करते। वो रब के बंदे संत फकीरों को भी कुछ नहीं समझते। पहुंचे हुए फकीर से तेरा क्या मतलब है? राजे ने गुस्से में कहा। इतने में baba farid ji मिट्टी की टोकरी लेकर आ रहे थे। उस आदमी ने फरीद जी की ओर इशारा करते हुए कहा, महाराज, इस रब दे फकीर की ओर देखिए, उनकी मिट्टी वाली टोकरी सिर से कितनी ऊंची उड़ती आ रही है। यह देखकर राजा हैरान हो गया और उसके अंधेरे मन में ज्ञान उतर आया। रब का नूर अंदर दिखाई देने लगा और उसे अपने पुराने किए जुल्मों का एहसास होने लगा। सोचों में डूबे उस राजे को फिर से उस आदमी ने कहा कि उन रब के फकीरों जब उस मालिक के घर फरियाद करते होंगे तो क्या ऊपर से देख रहा रब उनकी फरियाद नहीं सुनता होगा क्या?
मैं इसलिए ही कह रहा हूँ कि आप यहाँ की प्रजा के मालिक हो, यह सब रुकवा भी सकते हो। अगर अपने इस तरह काम करवाया तो महल कभी पूरा नहीं बन पाएगा। उस हंकारी राजे को आदमी की बातें सुनकर शर्मिंदगी महसूस हुई। इतने में baba farid ji मिट्टी रखकर वापस आ रहे थे और खाली टोकरी उसी तरह हवा में उड़ती आ रही थी। फरीद जी जब राजा के पास आए तो राजा फरीद जी के चरणों में गिर गया और कहने लगा, साईं जी मुझे माफ़ कर दो, मेरे आदमियों ने बहुत बड़ी गलती की है जो आपके जैसे दरवेश को टोकरी उठाने लगा दिया। फरीद जी ने अपने पैरों से राजे को उठाकर कहा, हे खुदा के बनाए बादशाह, क्या तू दिल में यह समझकर बैठा है कि तू हमेशा के लिए यहाँ बादशाह ही बना रहेगा और अपनी प्रजा पर अपना हुक्म चलाता रहेगा, मन आए जुल्म करता रहेगा कि जितने रब के बंदे काम से जा रहे थे सबको रोक के ज़बरदस्ती अपने काम में लगाया तूने। कभी पूछा भी जाने वाले बेचारे किस काम से जा रहे हैं, वो सुखी हैं या दुखी, चाहे वो किसी की मौत की खबर देने जा रहे हों। जब उस बंदे के रोते हुए दिल की बात खुदा तक पहुंचेगी, तेरा ये तखत तख्ते की तरह नहीं उल्टा देंगे। जब तू उस खुदा के दर पर जाएगा तो क्या जवाब देगा? कितना दुखी होगा, राज करने की बजाय सज़ा भुगतेगा। तुझे क्या लगता है जो तेरे सिपाही हैं वो तेरे हुक्म की तामील करेंगे? नहीं, बल्कि ये भी सज़ा भुगतेंगे। कोई ज़्यादा सज़ा भुगतेगा, कोई कम। यह बात याद रखना कि जो भी कर्म करोगे उसका भुगतान देना पड़ेगा। खुद सोचो, सारे आदमी मेरी तरह फ़कीर ही नहीं हैं। कुछ लोगों की घरवाली उनकी राह देख रही होगी कि कब मेरा पति मजदूरी करके वापस आएगा और पैसे लाएगा, जिससे वो आटा चीनी लाकर अपने भूखे बच्चों का पेट भर सके। जब बंदा खाली हाथ रोता वापस जाएगा और सारी कहानी घर बताएगा तो उन भूखे बच्चों की बद्दुआएं तुझे लगेंगी। ये जो किला तू तैयार करवा रहा है उससे लोगों को क्या फ़ायदा? ये तो तू अपनी रखवाली के लिए बनवा रहा है कि कोई दूसरा राजा जंग में हमला ना कर पाए, पर जनता को इस सब से क्या, उनको तो नेक दिल राजा चाहिए। अगर किसी राजा ने जंग में हमला किया तो क्या ये लोग तुम्हारी मदद करेंगे? नहीं, यह जबकि हमलावर की मदद करेंगे कि शायद वो जुल्म ना करे। फरीद जी की बातें सुनकर राजे की आंखें खुल गईं। उसको हर बंदे में खुदा का वास दिखने लगा। निम्रता भरे शब्दों में राजा फरीद जी से कहने लगा, साईं जी, आपने मेरी आंखें खोल दी। मेरी आंखों पर अहंकार का पर्दा पड़ा हुआ था। आज आपने अपने आशीर्वाद कर दिया कि मेरी आंखों का पर्दा खुल गया।
साईं जी, आप बताओ अब मैं क्या करूं? अगर यह किला नहीं बनवाऊंगा तो घमंडी राजे यहाँ हमला कर देंगे। इससे प्रजा का भी बहुत नुकसान हो जाएगा। हे खुदा के बंदे, तुझे किसने कहा यह किला ना बनवाने को? यह किला बनवाकर लोगों से ज़बरदस्ती मजदूरी करके नहीं, उनसे पहले पूछा जाना चाहिए कि कौन मजदूरी के लिए तैयार है और उनको उसके बदले कुछ पैसे दिए जाने चाहिए जिससे वो अपने घर वालों का पेट भर सकें। इस तरह प्रजा खुश रहेगी। तेरे इस दुनिया में जाने के बाद तुझे बहुत याद करेगी और खुदा के आगे बेनती करेगी कि ऐसा ही राजा हमें दोबारा मिले। राजे ने सब नु बुलाया और कहा, सारे आके इकट्ठे हो जाओ और पूछा कि किला बनवाने में मजदूरी करना कौन-कौन चाहता है, उसे एक टक्का पैसा भी दिया जाएगा और जो जाना चाहता है वो खुशी से जाए। कोई भी यह ना सोचे कि अगर हम जाएंगे तो राजा सख्ती करेगा और हमें मार डालेगा। राजे की ये बातें सुनकर लोगों ने बड़ी खुशी मनाई और बादशाह जिंदाबाद के नारे लगाए। जिसने अपने घर जाना था वो चले गए और जो अपनी मर्जी से मजदूरी करना चाहता था वो करने लगा। राजे को लोग भगवान के रूप से जाने लगे और उसके गुण गाने लगे। baba farid ji ने अपनी karamat दिखाकर राजे को सीख दी। उसके मन से अज्ञानता का अंधेरा हटा के ज्ञान की रोशनी की और उसको हर बंदे में भगवान का वास दिखने लगा।